Hello and welcome to cook with Premlata. आप सबका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और ये देखिए, प्याज है, गाजर है, टमाटर है, शिमला मिर्च है, बैगन है, आलू है, ये सब तो मैं आपको दिखा रही हूँ। तो इस सब के लिए मैं आज Mixed वेजिटेबल बना रही हूँ, उसका ये रेसिपी तैयारी कर रही हूँ। तो ये है अदरक लहसुन मिर्च है, इसको मैं पीस के पेस्ट बनाऊँगी इसका। तो ये देखिए, इसका पेस्ट बना ली हूँ। और टमाटर जो मैंने दिखाया था, तो टमाटर मैंने तीन टमाटर लिया है, बड़ा टमाटर है, उसका पेस्ट बनाया मैंने। और ये बीम है, ये आधा किलो बीम है, तो इसको मैंने काट लिया, अच्छी तरह से धो लिया है। और फूल गोभी फूल गोभी एक बड़ा फूल गोभी लिया है मैंने, तो उसको भी अच्छी तरह से धो के काट लिया है। और ये देखिए, आप सब्जी बना रही हूँ, उसका तैयारी देखिए कैसे बनाती हूँ। कढ़ाई में तेल लिया है और उसमें मैंने जीरा डाला है। जीरा डालने के बाद प्याज डालूँगी, तेज पत्ता है तो मैंने दो तेज पत्ता लिया है। और ये प्याज है, आप प्याज छोटा बड़ा जो भी कर सकते हैं, प्याज पीस के भी डाल सकते हैं। आपको अगर पीस के डालना है तो वो भी आप कर सकते हैं। मैंने पीस के इसमें नहीं डाला है, लंबा स्लाइस करके ही डालना है। और ये देखिए शिमला मिर्च है, शिमला मिर्च भी मैं डाल रही हूँ। तो सारी सब्जियों को मैं अच्छी तरह से धीरे धीरे करके फ्राई करूँगी, मतलब तेल में फ्राई नहीं, भूनूँगी उसको मतलब। तो बाद में सब्ज़ी बनाने के बाद जो तेल बच जाएगा उसको मैं निथार के ले लूँगी, अलग कर लूँगी। तो तेल मैंने थोड़ा ज़्यादा लिया है, ये सब्ज़ी अच्छी तरह से पक जाए बोल के। और इसमें मैं बीम को अच्छी तरह से डालूँगी, बीम डालूँगी। बीम को थोड़ा पकने के बाद ही मैं दूसरी सब्जियाँ डालूँगी। तो पहले मैं बीम को अच्छी तरह से पकाऊँगी, क्योंकि बीम को पकने में थोड़ा टाइम लगता है। और सब सब सारी सब्जियों में सबसे ज़्यादा समय लेता है बीम, तो इसलिए मैंने बीम को थोड़ा सा जल्दी पहले ही डाला है। तो इसको मैं थोड़ा देर तक पकाऊंगी, उसके बाद डालने के करने के बाद और बाकी सब्जियां भी मैं डालूँगी। तो इसको देखिए मैं धीरे धीरे करके पका रही हूँ, क्योंकि अगर मैं रुक रुक के दिखाऊँ तो क्लिप बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए। तो ये देखिए, जब मेरा सब्जी बीम आधा से ज़्यादा पक गया था तब मैंने उसमें गोभी डाला है। तो गोभी, आलू, गाजर, बैगन ये सब मैं इसके बाद डाल दूँगी। तो इसको ये सब साथ में इक्वल तरीके से ही पकेगा। तो बीम को पकने में टाइम लगता है, ये सबको पकने में इक्वल टाइम में ही पक जाएगा, इसलिए मैं सब सारी सब्जियां को एक साथ डाल दूँगी। और ये देखिए आलू है, तो आलू को भी मैंने, ये मेरा दो बड़ा आलू है, बड़ा आलू है तो उसको मैं इस तरह से काट के भुंजिया की तरह काटी हूँ। तो फ्रेंच जो फ्राई होता है उस तरह से काट दी हूँ। तो इस तरह से काटने से थोड़ा जल्दी पक जाएगा बोल के, क्योंकि जो हिसाब से सब्जियों में मैं काटती हूँ, उस हिसाब से आज नहीं काटा है मैंने, अलग तरीके से काटा है। क्यों इस तरह से काटने से थोड़ा जल्दी पक जाए बोल के। और ये देखिए गाजर डाली हूँ, गाजर को भी साथ ही में डालूँगी क्योंकि उसको भी पकने में थोड़ा समय लगता है। तो साथ में ही मैं इसको पकाऊँगी और ये थोड़ा सा पक जाए तो मैं बैगन डाल दूँगी। बैगन को भी पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, इसलिए एक दो बार भूंजने के बाद मैं उसको बैगन को भी इसको डाल दूँगी। और जब ये सब अच्छी तरह से पक जाए तो बाद में नमक भी डाल दूँगी। तो नमक अपने हिसाब से आप डालिएगा, क्योंकि नमक मैं देखिए मेरा और थोड़ा सा पक गया तो फिर बैगन को डाल दी है। बैगन को भी मेरा एक बड़ा बैगन है, बैगन मैंने ज़्यादा नहीं लिया है, एक ही बैगन लिया है। और इसमें आप नमक थोड़ा लेट से ही डालिएगा, क्योंकि सब्ज़ी बनने के बाद थोड़ा सा सब्ज़ी कम हो जाता है, उस हिसाब से आप नमक डालिएगा, क्योंकि सब्ज़ी जब पकते रहता है तो उसमें अंदाज़ नहीं मिलता है कि नमक ज़्यादा हो जाए तो। तो इस हिसाब का आपको ध्यान रखना है। और ये देखिए इस तरह से भून भून के मैं ढक ढक के नहीं पका रही थी, ऐसे ही पका रही थी, आसानी से पक जा रहा था मेरा। तो तेज़ आँच में ही इसको मैं पका रही थी। और ये देखिए मेरा कितनी अच्छी तरह से ये कुक हो रहा है। और देखिए बहुत अच्छी तरह से ये सेवेंटी परसेंट मेरा अच्छी तरह से पक चुका है। और इस स्टेज में मैं ये अदरक लहसुन मिर्च का जो मैंने पेस्ट बनाया है उसको और टमाटर का पेस्ट को मैं डाल दूँगी और साथ में इसको अच्छी तरह से भूनूँगी। बस इसी स्टेज में मुझे मसाले भी डाल देना है इसको पकाने के बाद। तो मसाले आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। तो मैंने जीरा, धनिया ये सब का पेस्ट डाला है, एक एक चम्मच सारे पेस्ट डाले और हल्दी एक चम्मच डाला है। तो आपके पास जितने मसाले उस हिसाब से आप इंक्लूड करके अपने मसाले कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। तो मैंने वैसा ही किया है। देखिए इस स्टेज में मैं नमक डाल रही हूँ। तो नमक आप अपने हिसाब से डालिएगा, क्योंकि मैं बाद में अभी अढ़ाई सौ ग्राम पनीर और अढ़ाई सौ ग्राम मटर भी डाल रही हूँ, तो उस हिसाब से मैंने नमक डाला है। और जो तेल है, तेल में बाद में मसाला निकाल डालने के बाद मैं मसा तेल निकाल दूँगी। और क्या कि दूसरे दिन दाल में छोंका लगाने का वो या फिर सब्ज़ी बनाने का भी वो काम आ जाएगा। तो मैं इस जो तेल अलग से दिख रहा है, मैं सब्ज़ी को किनारे करके वो निकाल लूँगी, क्योंकि मैं सब्ज़ी में पानी नहीं डालूँगी तो आसानी से वो तेल निकल जाएगा। तो आप अगर सब्ज़ी बना रहे हैं तो अगर सब्ज़ी में तेल ज़्यादा है तो इस तरह से साइड करके आप निकाल सकते हैं। सब्ज़ी को किनारे कर दीजिए, बीच में आ जाएगा तेल, तो उस तेल को आसानी से आप दूसरे बर्तन में डाल लीजिए और दूसरे दिन भी वो सब्ज़ी बनाने का काम आ जाता है। तो इस तरह से मैंने सारे मसाले को डाल दिया, हल्दी उल्दी सब डाल के मिक्स कर लूँगी। और साथ में ही मैं, साथ में जब मैं पनीर और मटर को भी डाल के इसमें मिक्स कर दूँगी। और उसके बाद एक ही रह जाता है, वो है धनिया। तो धनिया को भी मैं गार्निश कर दूँगी। धनिया आपको अगर अच्छा लगे तो धनिया डालिए, नहीं तो नहीं डालिए। मैंने धनिया डाला है, आप चाहें तो धनिया नहीं भी डाले तो चलेगा। ये देखिए अढ़ाई सौ ग्राम मेरा पनीर है, तो इसलिए इसको मैंने अच्छी तरह से चॉप कर लिया है और ये इसमें मैं डाल दूँगी। और मटर भी साथ में डाल दूँगी। ये फ्रोज़न मटर है, तो आप चाहें तो आपके पास अभी तो फ्रोज़न मटर ही मिलेगा आपको, छिलका वाला मटर तो नहीं मिलेगा तो मैंने फ्रोज़न मटर ही यूज़ किया है। आप चाहे तो मटर को स्किप भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और ये देखिए, सारे मसाले जितने हैं मेरे सारी सब्जियों में मिक्स हो जाएगी आसानी से। और नमक भी मैंने उसी हिसाब से डाला है, सब्जियों के हिसाब से। तो इस हिसाब से आप इसको मिक्स करेंगे। और देखिए, सब्ज़ी मेरा लगातार कम्प्लीटली हो ही चुका है। बस धनिया डालने की देरी है। आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है कमेंट करके ज़रूर बताइए। और मेरे नए channel Premlata all in one को भी प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और मेरे फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में शेयर करिएगा। प्लीज़ कमेंट करना ना भूलें कि मेरी वीडियो आप सबको कैसी लगती है। और ये देखिए, सब्ज़ी ऑलरेडी बन के तैयार हो गए हैं। और सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी दिख रही थी। पूरा होटल स्टाइल बना है, रेस्टोरेंट स्टाइल। और इसी तरह से आप बनाइए और कमेंट करके ज़रूर बताइए। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्वादिष्ट बनी थी सब्ज़ी। और ये देखिए, देखने से भी मुँह में पानी आ जाए, इस तरह से सब्ज़ी बनी हुई है। और ये सब्ज़ी आप पूरी पराठा किसी चीज़ के भी साथ खा सकते हैं। और ये देखिए, मैंने प्लेट पे निकाल दिया है सब्ज़ी को और धनिया से गार्निश करूँगी। और ये देखिए, कितनी ही अच्छी दिख रही है सब्ज़ी। बस इसमें बस मुझे धनिया डालने की देरी है, सब्ज़ी तैयार हो गई है। बस गर्मा गर्म रोटी, चपाती किसी भी चीज़ के साथ, पूड़ी पराठा के साथ, चावल के साथ, किसी चीज़ के साथ आप खा सकते हैं। Thanks for watching my video. Comment करना ना भूलें और मेरे दोनों चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video और शेयर करना ना भूलें। और ये देखिए बन के तैयार हो गया। बाय।